कड़ कड़ा थी थन्ड और कई खत्रों के बीच सनी देओल ने बनाई है बेटे की फिल्म सनी देओल के बेटे करन देओल की फिल्म पल पल दिल के पास को लेकर दशकों में उत्साहब बना हुआ है हाल ही में फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था और अब फिल्म की मेकिंग का वीडियो रिलीज हुआ है सनी देओल ने इंस्टाग्राम अकाउंट पर फिल्म की शूटिंग का मेकिंग वीडियो साजा किया है वीडियो में वेह बताते हुए नजर आ रहे हैं कि शूटिंग के दौरान उन्हें किस तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ा था वीडियो में सनी देओल ने मनाली के उस लोकेशन को दिखाया जहां पर उन्होंने फिल्म की शूटिंग की थी वीडियो में उचे उचे पहाड और खुबसूरत वादियां देखने को मिल रही हैं लोकेशन में आकसीजन का लेवल बहुत कम था जिससे टीम को स्वास्ते से संबंदित परिशानिया होने लगी थी ट्रेलर में करण देओल और सहर बामबा रोप ट्रैकिंग करते नजर आये थे वीडियो में बताया गया कि करण ने रोप ट्रैकिंग की दस महिने की ट्रेनिंग ली थी मेकिंग वीडियो में करण 11,000 मीटर के उचे पहाड पर रोब ट्रैकिंग कर नीचे उतर ते नजर आए सहर बामबा ने भी बताया कि उन्हें काफी तैयारियां करनी पड़ी थंड और बारिश के बीच शूटिंग करने में उन्हें काफी परिशानी हुई उन्होंने भी ट्रैकिंग के ट्रेनिंग ली थी शूटिंग के दवरान पूरी टीम को कमपक पाने वाली थंड का सामना करना पढ़ा हालत ऐसी थी कि बोतल में रखा पानी भी बर्फ बन जाता था वीडियो दिखाता है कि शूट के लिए करन जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान में अपनी टी-शट उतार कर थंडे पानी में घुसते हैं इसके बाद सनी देओल कड़कडा थी थंड में पानी में घुसकर शॉट देने के लिए करन को चीयर करते नजर आते हैं बता दे कि यह फिल्म 20 सितंबर को रिलीज हो रही है इसका निर्देशन सनी देओल ने किया है